कार्यक्रम सुनैया सबो संगवारी मन ला रोशन भाई के राम राम। संगी हो आज गोड़ बात करबो समन्वित कृषि प्रणाली में। आज आए मंगलवार सुनबो hello किसानवाणी फोन इन कार्यक्रम। विषय हो ही मछली बीज संचयन के पूर्व तैयारी एवं प्रबंधन। विशेषज्ञ हो ही अनिल पुरानिक, सहायक मत्स्य अधिकारी रायपुर। संग मा आज के प्रश्न और गीत संगीत होही। संगवारी हो, हम किसानन और खेती किसानी के काम बुता मा बिहनिया ले संझा बिपतियाए रहिथन। चाहे देख रेख के बात होवय, पानी के बात होवय या खातू कचरा के। कतको किसान संगवारी मन हा निदाई के घला काम ला चालू कर डरे हे। फिर कतको संगी मन हा नींदा नियंत्रण बर नींदा नाशक के उपयोग करके निदाई ले बाँच जथे। संगी हो, फसल बने रहा उत्पाद अपन अवस्था के अनुसार तभे हमू मन ला खुशी मिलथे। कतको हमर संगवारी मन हा ये कहन कि चाहे कोनो फसल होवय, सबो के उत्पादन किसान संगवारी मन ही लेथे। चाहे छोटे किसान होवय या बड़े किसान होवय, फसल चाहे थोड़ा होवय या ज़्यादा मात्रा में, सबो हमर खाद्यान्न के पूर्ति ला करथे। धान हमर प्रमुख फसल आय, फिर एकर संग मा दलहनी हे, तिलहनी हे, मोटा अनाज हे, आ, या कहन कि व्यापारिक फसल के बात करन, सबो हा भुइयां मा ही उपजथे और सबो फसल के उत्पादन हमन ला यानी कि किसान मन ला ही ले लागथे। संगी हो, कतको किसान संगवारी मन हा माटी के उर्वरा शक्ति ला बनाए रखे बर फसल चक्र ला अपना के चलथे, जेकर ले उत्पादन बराबर बढ़त रहिथे और भुइयां मा पोषक तत्व के मात्रा हा रहे रहिथे। खेत के पोषक तत्व के क्षमता ला बढ़ाए बर कंपोस्ट खाद के उपयोग कर, करते रहना चाहिए, जेकर ले खेत मा अमृत मिलत रहिथे। हमर बहुत झन किसान संगवारी मन हा समन्वित कृषि प्रणाली ला अपनावत खेती किसानी के काम बुता ला आसान और मजबूत बनावत हे, जेला टिकाऊ खेती घला कहिथन। टिकाऊ खेती के जब बात करथन तो हमर खेती हा बिना पशुपालन के हो नहीं सका टिकाऊ खेती। काबर पशुपालन ले ही हमला ये कहन कि खाद मिलथे और खाद ही के नहीं बल्कि वो खाद मिलथे जे हा हमर खेत बर बड़ लाभदायक होथे। पशुपालन खेती के ओ आधार आय जेला कोनो प्रकार ले दूसरा साधन ले पूरा नहीं कर सकन। पशुधन ला पाले ले सबो प्रकार के फायदा हमला मिलथे, चाहे दूध, दही, घी, गोबर, गौमूत्र, ये सबो हा आज हमर जिंदगी ला जिए बर बहुत जरूरी हो गए। काबर कि पशुधन ले ही सबो मिलथे, कोनो मशीन नहीं है दूध दही के या न गोबर बनाए के। एक समय ऐसे रही से कि पशुधन जेकर घर ज़्यादा है त ओ हा बने पोठ मनखे के गिनती मा होवय और ओकर चर्चा होवय। फिर आज संगवारी हो पशुधन हा बिल्कुल कमतियावत है या ये कहान कि नाम मात्र के री गे हे। खास करके जे जगह मन में देखन कि बहुत ज़्यादा पशुपालन पालत हे, वो घर मन ला देखथन तो आज एक एक ठक ले दू ठक हो गए हे। काबर अतेक संगी मन हा आधुनिकता में हो गए हे कि जौन हमार खेती किसानी के आधार आए ओला थोकन भुलावत हे, जे हा ये अच्छा बात नो हरय। आज घला कतको संगी मन हा कहन कि एक तरफ तो एला रोजगार के रूप में देखत हे, छोटे छोटे डेयरी लगा के पहली जौन है तो ऐसे हेल्ला चलात रहिन, फिर अब जौन है तो डेयरी लगावत हे और एला बने रोजगार के रूप में स्थापित करत हे हमर कतको संगवारी मन हे। और संग मा ओकर ले जौन है तो घर परिवार मा दू झन चार झन ला रोजगार घला मिलत हे। ये बहुत अच्छा बात है। संगी हो अउ जौन हमार युवा संगवारी मन हे उहू मन हा कहूँ ये सोचत हे कि हम पशुपालन ला छोटे रूप में करन या ओकर मन कर जितना साधन है, चाहे ओकर चराए के जगह के बात होवय, चारा के बात होवय, त ओ मन हा अपन सोच और जगह और हिम्मत के अनुसार पशुपालन ला जरूर करें। कतको जगह ऐसा जगह है कि पानी के खेती किसानी में जैसे पानी के मात्रा हा कम रहिथे, चाहे ये कहन के भाटा भुइयां जगह है या वहाँ जौन है तो पानी के स्रोत हा बहुत कम है, तो वहाँ के हमार किसान संगवारी मन हा घला कहन कि समन्वित कृषि प्रणाली ला अपना सकथे। एमा जैसे फूल की खेती है, आ, फूल के खेती के संगे संग जैसे आ, लकड़ी की खेती है, इमारती लकड़ी की खेती है, एला हमार किसान संगवारी मन हा बहुत अच्छा ढंग ले कर सकथे। वो संग मन हा फूल के खेती करत हे, जे मन हा जैसे भाठा है और भाठा के साथ साथ ये कहन कि फसल की बर वो उपजाऊ माटी नहीं रहा है, तो ये बहुत बढ़िया काम करत है। काबर की समन्वित कृषि प्रणाली के जो उद्देश्य है यही हरे कि खेती ले जुड़े रोजगार कर सकथन। खेती किसानी एक ले दूसर जुड़े रहिथे। कहूँ छोटे किसान संगी है, कमती भुइयां है, तो ओ संगवारी मन हा ऐसे झन सोचे कि समन्वित कृषि प्रणाली हा हमर बर नो हरे। काबर कि गांव में देखथन छोटे छोटे किसान संगवारी मन हा ऐसने कई प्रकार के अपन में विचार लावत रहिथे कि कोई भी सलाह है या ये कहा कि कोई सलाहकार है वो बड़का किसान मन ला ही देथे, ऐसे बात नहीं है। दो एकड़ तीन एकड़ खेत है जेकर ओ संगवारी मन हा भी बने ढंग ले वो अपन भुइयां के दस ले और दस नहीं हो पावत है तो पाँच प्रतिशत में कहूँ छोटे ले डबरी निर्माण करथे और डबरी निर्माण करके ओमा पानी एकत्रित करथे, संग्रहित करथे, संग में मछली पाल सकथे।
और मछली जौन हे त ओमा अतेक ओमन ला मेहनत करे के जरूरत नहीं है, डबरी में मछली पलथे और ओकर ले चार पैसा कमा सकथे, अपन आर्थिक स्थिति ला मजबूत करथे से कर सकथे। और कतको संगवारी मन ह ऐसन काम ला कलत करत हे। खेती के संग मुर्गी पालन ह घला एक बढ़िया व्यवसाय है, काबर कि ये तो वैसे तो बहुत बड़े मात्रा में घला करत हे, फिर जे संगवारी मन कर जतना अपन हस्ती है ओकर अनुसार छोटे रूप में घला एला आसानी ले अपना सकथे। अउ खेती बर ये कहन कि खेती ले जुड़े कहूँ रोजगार हमर कर होगे एक ले दू, दू ले तीन, तो बारह महीना कहन कि हमला फुर्सत नहीं रहे। काबर कि कोनो भी रोजगार है छः महीना, तीन महीना, बारह महीना, ऐसे ये एक, एक कहन कि साल भर, और साल भर कहूँ हमर कर रोजगार होगे तो ये कहन कि हमर बेरोजगारी हा दूर होगे। संगवारी हो, आवाज सुनथन किसान वाणी, प्रायोजक है कृषि सहकारिता एवं कृषक कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
सर्वश्रेष्ठ किसान का पुरस्कार मिलता है हरिया को। हरिया अब आप सबको बताएंगे अपनी सफलता का राज।
मेरे किसान भाइयों और बहनों, आप भी अपने खेतों में उन्नत फसल उगा सकते हैं।
वो कैसे?
बस जब भी कोई समस्या हो तो तुरंत मिलाइए ये नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक।
ये किसका नंबर है भाई?
किसान कॉल सेंटर का, जहां विशेषज्ञ आपको खेती की समस्याओं का हल देंगे तुरंत।
अरे भाई, विशेषज्ञ हर समय थोड़ा ही बैठा मिलेगा।
बिल्कुल मिलेगा मेरे भाई, साल के तीन सौ पैंसठ दिन मिलेगा, वो भी सुबह छह बजे से रात दस बजे तक।
पर भैया लंबी बात करेंगे तो पैसे बहुत लगेंगे।
कोई पैसे नहीं, मोबाइल से या दूसरे फोन से किसान कॉल सेंटर मुफ्त कॉल करो, सलाह के भी पैसे नहीं।
सच?
सोलह आने सच।
किसान भाई, खेती की समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर मुफ्त संपर्क करें। किसानों का दोस्त, किसान कॉल सेंटर।
खेती किसानी में समस्या परेशानी है, चाहे बीज खा बीज है, खातू हो या ये कहन की पानी है, सबो के समस्या के समाधान है। और हमर कर है जौन है तो किसान वाणी है, यानी कि फोन इन कार्यक्रम। आवाज के कार्यक्रम में के विषय है मछली बीज संचयन के पूर्व तैयारी एवं प्रबंधन। विशेषज्ञ है अनिल पुरानिक, सहायक मत्स्य अधिकारी रायपुर, और उनकर ले गोड़ बात करत हे चंपेश्वर गोस्वामी। तो आवा सुनथन हैलो किसानवाणी फोन इन कार्यक्रम।
चौपाल है, छछानी है, सुघर किसानवानी है, मया के कहानी है, जानकारी आनी बानी है। आओ आज गोठियाबोन, आज hello kisanvani है। औ hello kisanvani सुनैया और एमा फोन में जतका हमर गोठ बात करिए संगवारी मन है, सबला चंपेश्वर गोस्वामी के राम राम है। और संगवारी हो, आज hello kisanvani में हमन गोठ करबोन मछली बीज संचयन के पूर्व तैयारी और प्रबंधन, ये बारे में जानकारी देबर हमारे बीच विशेषज्ञ के रूप में हवे श्री अनिल पुराणिक, सहायक मत्स्य अधिकारी रायपुर। तो सर आपके हृदय ले अभिनंदन है, स्वागत है, राम राम।
राम राम भैया, राम राम।
सर, जैसे कि हम बात करत हन मछली बीज के संचयन के पूर्व तैयारी और प्रबंधन, तो आज के ये फोन इन कार्यक्रम में एमा हम हा विशेष रूप ले चर्चा करबोन और हमर संगवारी मन के भी फोन घलो आही।
जी।
फिर मैं हा ये चर्चा ला आगू बढ़ाए ले पहली कुछ कुछ जोन आधारभूत प्रश्न है वो आपके सामने रखत हूँ और ओकर हमला समाधान भी चाहिए।
जी।
तो सर, मछली बीज संचयन का होथे?
जी, मछली बीज संचयन ये है कि जून तक तालाब के पानी कम हो जाथे और कम होए से मछली बीज ला प्राय प्राय हमारे काम किसान भाई मन कर डरथे। अब फिर से नया फसल के लिए नया बीज बोना है। उसी प्रकार नया फसल हमर जोन है जुलाई अगस्त में मछली जोन तालाब है ते में मछली बीज डाले के काम करथन, यही ले कथे मछली बीज संचयन।
अच्छा, ये तो मछली बीज संचयन के जोन होथे का ये बताए।
जी जी।
अब बीज संचयन के सही समय का होथे?
बीज संचयन के सही समय है जुलाई अगस्त सितंबर, और सबसे बढ़िया है जुलाई अगस्त में बढ़िया एक तापमान भी कमती रहथे, मौसम शुष्क रहथे और बाजार में मछली बीज है उन्नत किस्म के उपलब्ध थे, तो जुलाई अगस्त में ही मछली बीज संचयन के काम अधिक होते और करना चाहिए।
हम्म, तो सर अब ऐसे है कि समस्या के समाधान होथे, रतिहा के बिहान होथे और बिहान ह लाथे उमंग के सुरुज, तभे तो दिन महान होथे।
जी
अब अब संगवारी मन के फोन बाजे के चालू हो गए हवे, तो लेवो ये ये पहला फोन है।
जी जी।
hello kisanvani।
hello kisanvani, मैं देवरी भाटापारा से गन्नूलाल रजक बोलत हूँ भैया।
हाँ रजक जी, स्वागत है आपके। का प्रश्न है आपके?
हमार ये प्रश्न है कि हमारे छत्तीसगढ़ में अ, जिन मछली के प्रजाति है उनमें कौन कौन से प्रजाति अच्छा है और कौन कौन प्रजाति से मतलब तालाब में एक विस्तार करण में हम लोग ज्यादा अच्छा रही और साथ ही साथ कोई कोई प्रकार के मतलब बीमारी मत ऐसे टाइप की किस्म कौन कौन सा हम लोग यही जानकारी लेना है।
हम्म
सबसे बढ़िया आप मन बहुत अच्छा बात कहे हो कि कौन कौन सा प्रजाति के मछली बीज संचय करना चाहिए। आपके भाटापारा के देवरी गांव में मछली सोसाइटी भी है एक ठन मोर जानकारी में उमन काम करते हैं, मतलब तालाब उपलब्ध है।
जी जी। जी जी जी।
तो वर्तमान में आप मतलब रोहू, कतला, मिर्गल, ये छत्तीसगढ़ में एकरे ज्यादा डिमांड है, तो रोहू, कतला, मिर्गल के मछली बीज ही संचयन किया जाना चाहिए।
हाँ।
और आपके सबसे पास में भूमिया सांकरा में शासकीय मत्स्य बीज प्रक्षेत्र सरकार के मछली फार्म है, जिहां रोहू, कतला, मिर्गल के बीज उपलब्ध है, वहां से ले लो। और अच्छा बीज है, वहां उन्नत किस्म के बीज मिलते हैं, वही ले लेके आप मन हा संचित करो। अन्य बाकी बाजार से कोई उन्नत किस्म के और अच्छा बीज नहीं मिले तो शासकीय फार्म से ही आप मन जाके रोहू, कतला, मिर्गल के बीज ला लेवा और तालाब में संचित करवाओ।
धन्यवाद।
hello किसानवाणी।
भैया राम राम।
राम राम, कौन बोलत होगा?
हाँ, मैं मानवेंद्र साहू बोलत हूँ, गर्रापार बांधा बाजार ले।
हाँ मानवेंद्र जी, बताओ, स्वागत है आपके हमारे कार्यक्रम में। का प्रश्न है आपके?
बहुत बहुत धन्यवाद भैया। सबसे पहले तो आप से गोड़ बात करके बहुत खुशी हुआ थे। बहुत दिन ला गौरा रेत के हमर चंपेश्वर भैया कब कार्यक्रम में आही, अब ये कार्यक्रम ला पेश करही कही के भैया बहुत अच्छा लगा था आज आपसे बात करके हमर ला।
चलो भाई, आपो मन हमर जुन्ना श्रोता हरो, आपन हमर से आज के कार्यक्रम में जुड़े हो ते हमला बहुत बढ़िया लागत है।
जी जी जी।
त आज के सवाल पूछो।
हाँ। आ, मछली पालन हेतु शासन तरफ से कोई अनुदान मिलथे का भैया बीज संचयन करे भैया पूछना रही सबके विशेषज्ञ से।
जी हाँ, सबसे बढ़िया अच्छा सवाल करो। एक जानकारी सब मन ला नहीं होए, हालांकि शासन मछली पालन के विभाग के द्वारा प्रचार प्रसार किए जाते। आप कोई भी मछली अधिकारी से मिलो और मछली फार्म में जाओ, 50% दर में अगर आप 10,000 के मछली लेवत हो तो 50% 5,000 आप मन ला देना है और 10,000 रुपए के मछली आप मन ला मिलही। ये शासन की योजना है, ये आप मन सब मछली पालक भाई मन के लिए लागू होथे, बशर्ते कि आप मन ह शासन के मछली पालन से अ, मछली बीज खरीदो तो निजी क्षेत्र में नहीं हो, प्राइवेट दुकान में जाओ तो नहीं मिले।
हम्म। जी। हाँ। हाँ।
आप अपन ब्लॉक के इंस्पेक्टर से मिलो, शासन के जो फार्म है तिहाँ जाओ और बताओ कि मैं मछली पालता हूँ, तो आप जतका भी लिहू अगर 50% के पैसा दे आओ और आप मन ला 100% अपना मछली बीज रोहू, कतला, मृगल उपलब्ध हो ही मछली फार्म से।
अच्छा जी। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ,
हाँ ठीक है, जानकारी पर धन्यवाद सर।
बहुत बहुत।
चलो आपो मन ला धन्यवाद फोन लगाए तेकर बर। hello किसानवाणी,
हाँ भैया नमस्कार भैया।
कौन बोलत हो?
यशवंत साहू बोलत भैया, कर्मा चौक लोहारी ले।
अच्छा यशवंत जी, आपके स्वागत है। आ, का प्रश्न है आपके?
और आज के आज के खजाने में तो मछली के बारे में विषय है भैया, मछली संचयन के लिए कौन से जानकारी मतलब कौन से तैयारी करना भैया बताओ।
अच्छा, डॉक्टर साहब मन बताए।
मछली पालन के लिए जो तैयारी है, सबसे बढ़िया समय मछली पालन की जुलाई अगस्त होथे और मछली बीज डाले के पहली आप मन ला तालाब के सफाई नितांत आवश्यक है।
हाँ।
तालाब के सफाई नहीं होही तो मछली बीज जतका आप मन हा डालहू ओकर मरे के संभावना हो जाही, बीमारी लगे के संभावना हो जाही ओकर पहली जब भी बरसात आथे और जून के महीना में तालाब सूख जाथे या पानी कम हो जाथे, ओ समय आप मन हा तालाब में जाल चला लो, एक बार, दो बार, तीन बार, और पूरा अगर सूख गए होई तो तालाब ले एक बार जोत जोत दो, आठ दिन और सूखे छोड़ दो।
हाँ।
ओकर बाद ओमे चूना और पोटाश डाल देवो। चूना पोटाश डाले से जतका कीड़ा मकोड़ा तालाब के सफाई सब हो जाथे। ओकर बाद जब आप मछली बीज लाओ बाजार से या शासन से खरीदाओ और खरीद के फिर आप मन हा मछली बीज अपन तालाब में संचयन करो डालो, तो में कोई बीमारी की संभावना नहीं रही और अच्छा से बाढ़ अच्छा ही आप मन ला।
हाँ ठीक है, धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
चलो भाई, आप मन ला धन्यवाद है। हैलो किसानवाणी,
मैं छत्तीसगढ़ से बोलत हूँ।
छत्तीसगढ़ से क- कौन बोलत हो और कौन जगह ले बोलत हो?
हाँ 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 हाँ, मैं बालोद जिला डौंडी लोहारा ब्लॉक से मोहन तिवारी बोलत हूँ।
हम्म। हाँ तिवारी जी, का प्रश्न है आपके?
आ, मोर प्रश्न ये रही से आप मन से कि मछली पालन में जो पानी के अपन मन साफ सफाई के बारे में कब तक चेंज करना है, का करना है, ओकर बारे में जानकारी लेना रही।
हाँ ठीक है।
सबसे बढ़िया प्रश्न है आपके कि मछली पालन करना है, अच्छा बाढ़ लेना है तो मछली अ, पानी के क्या करना। अगर आपके पास तालाब है और ओमे पर्याप्त पानी के व्यवस्था है तो आप मन हा हमेशा पानी ला बाहर निकालत रहो, फेंकत रहो, नवा पानी डालत रहो। ओकर से का है, मछली ये पानी आपके शुद्ध साफ और किसी पर ही प्र- प्रकार की बीमारियों में तालाब में नहीं होवे। लेकिन ओकर लिए पर्याप्त पास बोर होना चाहिए, पानी फेंके के जगह होना चाहिए, तब ये काम हो हो, हो सकते हैं। और पानी बिल्कुल साफ रही और ओमे अगर पानी साफ नहीं है, बोर नहीं है, तो वही पानी ला उपयोग करना है। तो चूना पोटास और बाजार में पानी साफ करे के दवाई भी मिलते, ऑक्सीजन के लिए टेबलेट भी मिलते और चारा भी मिलते। लेकिन जब भी मछली बीज डाल हुआ अपन हा रोहू कतला मिर्गल आप डालो, समय है जुलाई अगस्त के, सबसे बढ़िया जुलाई अगस्त के। लेकिन डाले के पहली तालाब के सफाई नितांत आवश्यक है तिवारी जी।
जी।
जी, सफाई करे के बाद ही आप मछली बीज डाले की तैयारी करो।
तो पानी कब तक चेंज करना रही?
पानी कब तक नहीं, जैसे आपके जून में पानी कमती हो गया, आप मान ला पानी जैसे फिर जून बरसात के पानी भरना है, तो जब पानी भरे के पहली तालाब के सफाई जरूरी है, पहली बात है।
हाँ।
और ओकर बाद अगर पानी के स्रोत बोर वगैरह उपलब्ध है तो हर महीना आप पानी ला बदल सकते हो, हर महीना अगर पानी उपलब्ध है तो भाई, अगर पानी के आपके साधन नहीं है तो वही पानी ला चूना पोटाश दवाई डाल के आपका मछली पालन करना है, साल भर उपयोग करना है।
हैलो किसानवाणी।
हाँ भैया, हैलो किसानवाणी भैया। अरे बढ़िया भैया, मैं आज छत्तीसगढ़ कटोरा तालाब रायपुर ले मोहनलाल देवांगन बोला था भैया।
हाँ हाँ, हम तो आवाजे ल परख डर रहे हैं भैया।
हाँ।
अच्छा, आप भी जाने पहचाने का लगा था वो, डॉक्टर चंपेश्वर गोस्वामी का लगा था, ऐसे लगा था मोला।
हाँ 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 चंपेश्वर बोला था मोहनलाल साहू जी।
अच्छा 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 भैया। जी जी जी।
हाँ का
सबसे पहले मैं अपना ये सब श्रोता परिवार ला कृष्णा जन्माष्टमी के बहुत बहुत गाड़ा गाड़ा बधाई देना चाहता हूँ भैया।
आपो मन ला बधाई है। और का प्रश्न है आज आपके हमार हैलो किसानवाणी में?
अब भाई का मछली के जो है संचय करे के और ओकर पालन करे के एक बारे में पूछना चाहत रहा मैं। हाँ, एक बारे में मैं बताते हो तो जरा अच्छे रहती कैसे संचय करना है, क्या करना है।
हम्म। हम्म।
हाँ, आप मन, आप मन बहुत बढ़िया सवाल करे हो और सबसे बढ़िया है कि आप रायपुर कटोरा तालाब के पास से बात कर रहे हो।
अच्छा जी।
कटोरा तालाब से लगे हुए तेलीबांधा है, तो यहाँ मछली ऑफिस है, रायपुर जिला के कार्यालय है।
जी भैया।
फिर भी आप मन हा, फिर भी आप मन हा आकाशवाणी के माध्यम से करत हो, धन्यवाद।
अच्छा अच्छा जी।
आप मन मछली बीज रायपुर में हमर मछली भी पालन विभाग में रोहू, कतला, मिर्गल उपलब्ध है।
हाँ।
मछली बीज डाले के सही समय जुलाई अगस्त यही महीना है, जब तालाब में पानी कम होते भर जाते बरसात से।
जी।
और मछली बीज डाले के पहले आप मन तालाब ला साफ कर लो, चूना पोटाश डाल लो और जहां पानी भरिस तालाब में तो रोहू, कतला, मिर्गल रायपुर बाजार में भी उपलब्ध है, विभाग में भी उपलब्ध है और यही सही समय डाले के है।
अच्छा। अच्छा।
और आप मन चाहो तो कभी भी तेलीबांधा में आप मन आओ, स्वागत है आपके, अधिकारी बैठे, सही सलाह सभी जानकारी आप मन ला मिल जाए।
अच्छा अच्छा, वो देसी मछली घलो नहीं मिल जाए ओकर में कैसे करना चाहिए?
दे, देसी मछली के सिर्फ देसी मोंगरी के बीज होते तो देसी मोंगरी के बीज हमारे विभाग में उपलब्ध रहते, लेकिन अब देसी मंगली में आप मन हा कहूँ कोतरी के, भुंडा के, तो एकर बीज हमारे विभाग में उपलब्ध नहीं होए। मन हा एमन देसी मछली है, एमन नेचुरल होते पैदा बहुत कम मात्रा में होते, तो एकर मछली पालन नहीं किया जाए।
जी जी।
रोहू, कतला, मिर्गल, फंगेसियस या तिलापिया यही आजकल, या आपकी कामन कार्प है, ये मछली आजकल उपलब्ध है, एकरे मछली पालन किए जाते छत्तीसगढ़ में।
एकर पैदावार ज्यादा है वो अच्छा मतलब हम, आ, मिल जाते मुनाफा।
वो आपके अभी चलत है बाजार में फंगेसियस के, आप मन फंगास कथोला बाजार में उप, बाजार में उपलब्ध है।
हाँ।
आठ महीना में एक किलो हो जाते वो है और बढ़िया साठ सत्तर रुपया में तैयार हो जाते, सौ रुपया के ऊपर ओकर रेट है, तो आप मन ला तीस चालीस परसेंट का फायदा होते।
हाँ हाँ।
तो आजकल फंगास मछली ही ज्यादा किसान भाई मन हा पालत है। तो आप मन फंगास।
वाह, बहुत अच्छा जानकारी है डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी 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 धन्यवाद धन्यवाद।
धन्यवाद।
हैलो किसानवाणी।
हेलो, मैं बालोद जिला से सूर्यगांव से बोल रहा हूँ जी।
बालोद जिला कौन विकास खंड से?
अ, सूर्यगांव से।
हाँ, का नाम है?
मेघनाथ देवांगन।
मेघनाथ देवांगन जी, हाँ, आपके हमारे कार्यक्रम में स्वागत है। बताओ का प्रश्न है आपके?
ये मछली पालन करना है, कौन सा मछली डालना है, उसके लिए बीज, बीज की जरूरत है।
अच्छा, हाँ, तो ठीक है, डॉक्टर डॉक्टर साहब आप मन ला बतावत हवे।
बहुत बढ़िया आप मन सवाल करे हो। मछली पालन करना है, अगर आपके पास दस वर्षीय पट्टा के तालाब होही या निजी तालाब होही तो बालोद जिला से आप मन हो तो बालोद में ही सहायक संचालक मछली पालन के ऑफिस है, वहां से संपर्क कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
उमन ह वही जिला में हमारे मछली पालन के फार्म है, वो बता दी शासन की निर्धारित रेट है, अलग अलग साइज के मछली उपलब्ध है, रोहू, कतला, मृगल।
हम्म।
आप मन ह सहायक संचालक जो जोन ब्लॉक से हो वो ब्लॉक के इंस्पेक्टर मछली बाबा मछली पालन के ओकर से संपर्क करो।
हम्म। हम्म।
और आप मन ला बालोद जिला के बाहर या बालोद से जाए की जरूरत नहीं है, राजनांदगांव, रायपुर, हालांकि छत्तीसगढ़ में हर जगह मछली बीज के फार्म है सरकार के और मछली बीज उपलब्ध है, लेकिन आप मन ला बालोद में ही आप मन ला मछली बीज वहां पे मिल जाही।
हम्म। हम्म। हम्म।
और रोहू, कतला, मृगल यही मछली हमारे सरकार के मिलते फार्म में, एला लेवो और संचय करो।
हम्म।
hello Kisanvani.
जय राम गा।
राम राम गा।
हमें रामचंद्र देवांगन चरणपाल ले बोला था।
रामचंद देवांगन, अ, कौन ब्लॉक और कौन जिला बोला था?
कांकेर जिला, गांव के नाम है चरणपाल।
का प्रश्न है आपके, बताओ। हम्म।
हाँ, हम मछली पालना चाहते हैं, हमारा छोटा सा तालाब है,
हम्म।
तो ओकर पाले के विधि बताहू और
ठीक है, ठीक है, हाँ।
कतका बड़ तालाब है भैया आपके?
छोटा सा है आधा
कतका बड़? आधा एकड़ के। हाँ चलिए, आप आपका आधा एकड़ तालाब है, उनमें साल भर पानी तो नहीं रहा होई?
हाँ। नहीं, पानी रहते ना बहुत बहुत।
वाह, बहुत बहुत बढ़िया बात है। अगर साल भर पानी है तो कांकेर जिला में कांकेर में ही हमर फार्म है मछली विभाग के, वहां पे मछली बीज छोटे बड़े फ्राई फिंगर जतका साइज के चीज मछली बीज उपलब्ध है। तो कांकेर या आपके ब्लॉक के इंस्पेक्टर से मिलो या कांकेर के मछली पालन विभाग में जावाओ, आप मन ला रोहू, कतला, मिर्गल ये मछली हमर अ, शासन के फार्म में उपलब्ध है, ओला लेवा, ओला संचित कराओ। बस अतका है कि मछली बीज डाले के पहली वो तालाब के पानी जरा साफ कर लेहू जाल चला के, और साफ करके ओमे चूना और पोटाश डाल दिया, ओकर से मछली बीज डालहू ना तो कोई बीमारी नहीं आई और बढ़िया बढ़िया से बाढ़ हो है ओमे मछली पालन में।
धन्यवाद।
जी भैया, धन्यवाद।
hello Kisanvani.
हाँ भैया, मोर मया भरे राम राम।
राम राम भैया, राम राम। कौन बोलत होगा?
मैं मैं नवागढ़ कटैले नारायण प्रसाद वर्मा बोला था भैया। आप जम्मो झन ला कृष्ण जन्माष्टमी के गाड़ा गाड़ा बधाई भैया।
आपो मन ला बधाई हो। त नवागढ़ कटई कौन ब्लॉक और कौन जिला में आथेगा?
ये हाँ बेमेतरा जिला में आते भैया और नवागढ़ ब्लॉक है।
अच्छा, तो का
हाँ, ओकर नवागढ़ से चौदह किलोमीटर अंदर पर गांव है भैया कटई।
चलो चलो चलो, फिर आपके स्वागत है, राम राम है। का प्रश्न है आपके?
हाँ भैया, जैसे मोर पास पुराने तालाब हवा है और मैं, मैं पहली मछली बीज डालत रहे हूँ
हम्म।
और मछली पालन करत रहे, अब दो साल से बोला मैं छोड़ दे हूँ, मतलब मछली पालन नहीं करता हूँ।
हम्म।
तो जैसे अब आज के प्रश्न है भैया, बीज संचयन के पूर्व तैयारी, तो मैं वो तालाब में फिर से बीज डालना चाहता हूँ, मछली डालना चाहता हूँ, तो ओकर तैयारी कुछ विशेष ढंग ले करे पड़ी का भैया?
हाँ, हमारे विशेषज्ञ श्री अनिल पुराणिक जी ह आप मन ला बतावत हाबे ओकर बारे में।
बहुत बढ़िया आप मन के सलाह है।
हाँ भैया।
तालाब है कतका बड़े भैया? तालाब है बहुत राम राम भैया, राम राम।
एक एकड़ है भैया। राम राम भैया।
बहुत बढ़िया, एक एकड़ के तालाब अच्छा है। दो साल से आप मन मछली पालन नहीं करे हो, काबर नहीं करे हो दिल नहीं है, लेकिन अभी अब नवा सिरा से मछली पालन करना चाहता हो, बहुत सही समय है। यही समय में बाजार में और शासन के मछली बीज के फार्म में मछली बीज उपलब्ध रहते। और डाले के पहले आप मन ला पानी अगर तालाब में होही, जाल चलाओ, जाल चला के जतका भी कीड़ा मकोड़ा जो पेड़ नान नान कुछ होही घास वास वो सब ला निकाल के फेंक दो। दो घाव तीन घाव जाल चला के तालाब के सफाई हो जाही। ओमे चूना डाल दो, चूना एक आध क्विंटल डाल के सौ दो सौ ग्राम पोटाश डाल दो, आपके जमीन आपके तालाब है मछली बीज डाले पर तैयार हो जाएगी एकदम हंड्रेड परसेंट। ओकर बाद आपके नवागढ़, नवागढ़ बेमेतरा में अपन मछली फार्म है, शासकीय अधिकारी या मछली पालन के जो इंस्पेक्टर्स मिलाओ, शासन से मछली बीज खरीदो और उन्नत किस्म के हमारे पास मछली बीज शासन के पास मिलते हैं।
हाँ भैया, हाँ हाँ।
बाहरी में अच्छा बीज मिले के गारंटी रहते नहीं रहते नहीं बता सको। शासन के पास रोहू कतला मिर्गल उन्नत किस्म के बीज है, ओला लेवाओ और लेके अपन तालाब में संचय करो, बढ़िया से बाढ़ आई भैया में अच्छा फायदा हुआ है।
अच्छा भैया, हाँ हाँ हाँ, सुघर जानकारी दो भैया, आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
धन्यवाद भैया।
अब डॉक्टर साहब, ये बीज संचयन के बाद आगे के प्रक्रिया का है, ओला थोड़ा विस्तार से बताते हो हमन ला।
बीज संचयन के बाद आपको मछली पालन के लिए जरा ध्यान रखना होगा समय समय में कि आप जाल को चलाएं हर महीने में या डेढ़ महीने में एक बार कि मछली बीज में कोई बीमारी तो नहीं लगी है, बाढ़ अच्छे से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि मछली बीज जब डालते हैं जिस साइज का है उसमें नित्य प्रति प्रतिदिन हफ्ता पंद्रह में उसका साइज में अंतर आते रहता है और उसमें किसी भी प्रकार की बीमारी या इन्फेक्शन ना हो, उसको देखने के लिए महीने में एक बार जाल जरूर चलाएं। चला के आप उसको देख लीजिए और जाल चलाने से मछली एक जगह आती है, फिर आप छोड़ देते हैं तो फिर तो उनका एक एक्सरसाइज हो जाता है, तो उसमें बाढ़ भी बहुत अच्छा आता है। तो समय समय में जाल चला के देखने से बीमारियों का पता चलता है, रखरखाव का पता चलता है। और आजकल बाजार में मछली प्रोटीन किस प्रकार से मिले, उनका बाढ़ कैसे हो, विभिन्न प्रकार की दवाइयां सस्ते दर में उपलब्ध है। अधिकारियों से आप संपर्क करिए, संपर्क करके जानकारी लीजिए और हमारे अधिकारी से संपर्क करके उनको बुलाइए, आपके पास आएंगे और, और उचित सलाह देंगे।
निःशुल्क है। अधिकारी, हमारा मछली पालन विभाग का काम ही है कि आपके पास आएं, परामर्श दें और शासन की जो भी योजनाएं हैं, विभिन्न योजनाएं हैं, जैसे मछली बीज आप लेंगे तो मछली बीज में 50% की छूट है आपको। 10,000 की मछली लेंगे तो मात्र आपको 5,000 रुपए दिया जाएगा, आपको देना है और 10,000 का मछली बीज मिलेगा। समय समय में शासन के अनुदान के रूप में आइस बॉक्स देते हैं मछली रखने के लिए, जाल देते हैं, तो मछली विभाग के अधिकारियों से संपर्क कीजिए। शासन की योजनाएं हैं, अगर समिति है तो समिति को अनुदान, अनुदान स्वरूप जाल, बीज, लीज राशि का मिलता है। मछली विभाग के द्वारा ऋण भी प्रदाय किया जाता है, जिसमें एक साल तक कोई किसी किस्म का ब्याज नहीं लगता है। तो मछली विभाग से आप संपर्क करें और जानकारी लें और शासन की योजनाओं का लाभ लें। इस प्रकार से आपको आपके आर्थिक उन्नति में मछली पालन विभाग तत्पर है। आप आइए, स्वागत है और उसका लाभ लीजिए।
एमा एक चीज है, आप तो सबे चीज ला आप मन समेटे हो, बहुत बढ़िया हमर संगवारी मन ला जानकारी दे हो, हमर हम मन ला बढ़िया जानकारी आप मन देवत हो। एमा एक जिनिस छूटत है सर कि का मछली पालन करने वाला किसान मन ला विभाग कोती ले कोनो प्रकार के प्रशिक्षण के व्यवस्था हाबे, और अगर प्रशिक्षण की व्यवस्था है तो कब कब हाबे?
बहुत बढ़िया आप मन सवाल करे। पहली बात, एक योजना छूट गई से बताऊं, किसान भाई मन अगर उनका खेत है और तालाब बनाना चाहते खेत में, तो उनकर लिए एक हेक्टेयर ढाई एकड़ में सात लाख रुपया के यूनिट कास्ट है।
हम्म।
ढाई एकड़ के लिए सात लाख रुपया के है, उनमें एससी एसटी महिला ला साठ परसेंट के अनुदान है और सामान्य जाति के लिए चालीस परसेंट के अनुदान है। तो आप अगर खेत में तालाब बनाना चाहते हो तो शासन अनुदान देते हैं, मछली पालन विभाग है, तालाब बनाइए, अनुदान का लाभ लीजिए, पहली बात। दूसरी चीज, प्रशिक्षण के बारे में आप बात कर रहे हो तो हमन दस वर्षीय पट्टे में तालाब उपलब्ध कराथन। उपलब्ध कराए के हमर जो मछली पालक भाई मन ला दस दिन के ट्रेनिंग हर ब्लॉक में देथन। हमारा हर साल दस दिन के ट्रेनिंग होथे और मछली विभाग के अधिकारी के द्वारा निश्चित स्थान पे प्रशिक्षण देथन हमन ला। दूसरा, साल में तीन दिन के भी हमर ट्रेनिंग होथे, जिसमें दो दिन आप मन ला ट्रेनिंग देथन और एक दिन आप मन ला जहां जहां हमार मछली पालन होथे, अच्छा से फार्म है, वहां हमन ह ले जाके आप मन ला ओकर टूर करवाथन, दौरा, ताकि आप मन ला जानकारी हो मछली पालन कैसे होथे। और ट्रेनिंग के बाद में आप मन ला समय समय जो जानकारी है तो साल भर मछली पालन में आपको जानकारी और परामर्श दे के लिए हमारा अधिकारी तत्पर रहते, उपलब्ध रहते।
हम्म, ये तो बड़ बढ़िया आप मन जानकारी देव और निश्चित रूप से आपके ये जो जानकारी है ओला पाके हमर जो संगवारी।
मन है जोन मछली पालन करही मन ला लाभ मिलही। त सर आप हमर बीच में आए हो और हमर संगवारी मन के सवाल के जवाब दे हो। मोरो मन में बहुत अकन प्रश्न रहिस तेकरो आप मन जवाब दे हो, तो आप मन ला बहुत बहुत धन्यवाद है।
धन्यवाद भैया, धन्यवाद राम।
त संगवारी हो, मछली बीज संचयन के पूर्व तैयारी एवं प्रबंधन ये विषय में हमन फोन इन कार्यक्रम हैलो किसानवाणी में बहुत अच्छा जानकारी पाए हन। जानकारी देवत रहिन श्री अनिल पुराणिक जी, सहायक मत्स्य अधिकारी रायपुर। प्रस्तुत करता रहिन श्री शशि प्रकाश पांडे जी। तकनीकी सहयोग मिथिलेश प्रसाद सिन्हा, प्रियंका डिक्सेना, नारायण सिंह राठौर के रहिस। और संगवारी हो, का कहो गस्ती होगे, बन कचरा के मस्ती होगे, सुखाए खेत खार मसंगी पानी के रजरज गृहस्थी होगे, गली गांव सुन्ना लागत हे खेत खार ह बस्ती होगे, किसान संगी गावत हावय चिखला माटी के कुश्ती होगे। हमू मन फोन में मजा लेवा, लेवत हन, हमर बर फोन बड़ हस्ती होगे, फोन बड़े हस्ती होगे है। माने फोन इन कार्यक्रम में आप मन ऐसने।